छत्तीसगढ़ में महादेव सट्टा ऐप मामले में ई ओ डब्ल्यू ने प्रदेश भर में छापेमारी की है। ई ओ डब्ल्यू की टीमें सुबह से रायपुर, दुर्ग, भिलाई, कांकेर और राजनांदगांव में एक साथ कार्रवाई में जुटी हुई हैं। ई ओ डब्ल्यू के अधिकारियों के साथ बड़ी संख्या में सुरक्षा बल भी कार्रवाई के दौरान मौजूद हैं। छह से सात लोगों की एक टीम बनाई गई है, जिसमें डी एस पी रैंक के अधिकारी भी हैं। ई ओ डब्ल्यू टीम में टाइपराइटर्स भी हैं। दरअसल पिछले दिनों महादेव सट्टा ऐप के आरोपियों को रिमांड में लेकर ई ओ डब्ल्यू के अधिकारियों ने पूछताछ की थी। इस दौरान जो नाम सामने आए थे उनके घरों और ठिकानों पर छापेमारी की गई है। सूत्रों की माने तो जिन लोगों के ठिकानों पर कार्रवाई चल रही है उनमें से ज्यादातर सराफा कारोबारी पुलिसकर्मी हैं। वहीं महादेव सट्टा ऐप के आरोपी निलंबित ए एस आई चंद्रभूषण वर्मा के संतोषी नगर स्थित घर पर भी टीम पहुंची। बताया जा रहा है कि दो दर्जन से ज्यादा ठिकानों पर कार्रवाई चल रही है। वहीं इस खबर पर तमाम जानकारी के साथ छत्तीसगढ़ से स्टेट हेड अनिल पुसदकर जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। अनिल जी, जिस तरीके से देखा जाए महादेव सट्टा ऐप मामले में लगातार बड़ी कार्रवाई देखने को मिलती है और एक बार फिर आज ई ओ डब्ल्यू की जो टीम है वो लगातार कार्रवाई कर रही है, तो क्या कुछ जानकारी अभी इस मामले में जुट कर सामने आई है?
देखिए आकांक्षा, आज सुबह से ही ई ओ डब्ल्यू की टीम जो है बड़ी एक्टिव थी और छह सात टीमें बनी हैं और छत्तीसगढ़ में जो है दो, दो, दो दर्जन से ज्यादा ठिकानों पर जो है छापे पड़े हैं और सा, सारे के सारे छापे जो हैं सराफा व्यापार से जुड़े लोगों के यहाँ और पुलिस डिपार्टमेंट के कुछ लोगों के यहाँ, जिसमें एक जो है ए एस आई चंद्रभूषण वर्मा पुलिस की हिरासत में ही है। वो वो शुरू से ही उस पर जो आरोप रहा है कि महादेव सट्टा ऐप से जुड़े लोगों को उसने बचाने के लिए प्रोटेक्शन मनी ली थी। उसके बाद उसने जो है जो कुछ लोगों को जो है राजनीतिक उसके संपर्क बनवाए थे बड़े नेताओं से, तो वो चंद्रभूषण वर्मा अभी फिर हिरासत में था। अभी हाल ही में ई ओ डब्ल्यू ई डी ने जो है सारे लोगों को फिर से हिरासत में लिया था और फिर से पूछताछ की थी। उस दौरान जो नाम आए हैं उस पर जो कार्रवाई चल रही है छापे की, जिसमें दुर्ग जिले के जो दो बड़े ज्वेलर्स हैं, उनके यहाँ पे सांखला और जैन परिवार के हैं, उनके यहाँ पे चल रही है छापे की कार्रवाई। इसके अलावा कांकेर कांकेर के चारामा में एक एक जो कांस्टेबल है पुलिस का पांडे, उसके यहाँ भी छापेमारी चल रही है। पहली बार जो ई ओ डब्ल्यू जो है महादेव ऐप के संबंध में जो है कांकेर जिले तक पहुंची है। इसके अलावा धरमजयगढ़ में भी एक अनिल अग्रवाल है उर्फ पिंटू, उनके यहाँ पर भी जो है पुलिस ने छापा मारा है, लेकिन उनका घर बंद पड़ा है तो उसे सील कर दिया है। जी आकांक्षा।
वही अनिल जी, अगर बात करें तो अभी हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव के दौरान भी जो महादेव सट्टा ऐप का मामला है उसने तूल पकड़ा था और एक बार फिर अब लोकसभा चुनाव चल रहे हैं और इस बीच इस तरीके से बड़ी कार्रवाई होना ये क्या कुछ दर्शाता है?
नहीं, मैं भी तो वो हैवी है तो हैवी है।
नहीं, महादेव महादेव ऐप जो है वो विधानसभा चुनाव में जरूर चुनावी मुद्दा रहा था और आ, उसका जो है खामियाजा कांग्रेस ने भुगता जरूर, लेकिन महादेव ऐप का ही पूरा असर होता तो शायद भूपेश बघेल भी जो है, जिसका नाम उन पर पहले आया था, वो भी हारते, लेकिन भूपेश बघेल जैसे तैसे अपनी सीट बचाने में आ, कामयाब हो गए थे।
जी
लेकिन अभी जो है छत्तीसगढ़ में आज जो छापे की कार्रवाई हो रही है उसका लोकसभा चुनाव से कोई संबंध दिखता नहीं, क्योंकि देखिए छत्तीसगढ़ में तीन चरण में चुनाव होने थे और तीनों चरण के चुनाव हो चुके हैं, तो लोकसभा के लोकसभा के चुनाव से जो है छत्तीसगढ़ तो अब मुक्त हो चुका है, यहाँ पर अब कोई चुनाव बचे नहीं किसी सीट पर। तो आज सुबह से ही जो है जो कार्रवाई शुरू हुई है उसका लोकसभा रायपुर और ये छत्तीसगढ़ के उस पर तो कोई असर दिखता नहीं है। हाँ, ये राष्ट्रीय स्तर पर अगर कोई मुद्दा बनता है तो बात अलग है, लेकिन जो जो स्थानीय स्तर पर इसका कोई असर दिखता नहीं है। आकांक्षा,
वहीं अनिल जी, अगर बात करें तो लगभग सुबह से ही ये कार्रवाई जारी है, क्या लगता है आगे क्या कुछ अहम कदम इस मामले को लेकर उठाए जा सकते हैं?
देखिए, इस जिस तरह से फिर से जो इसमें महादेव ऐप में जो कार्रवाई सक्रिय हो रही है, उसमें कहीं ना कहीं जो कांग्रेस जो बार बार जो आरोप लगाती रही है कि महादेव ऐप को बंद क्यों नहीं कर देते, बंद क्यों नहीं कर देते, बंद क्यों नहीं कर देते, तो अब जो है ये सारी कार्रवाइयां कहीं ना कहीं ऐसा लगता है करके कि जो पॉलिटिकल प्रोटेक्शन था, जो महादेव ऐप को पॉलिटिकल प्रोटेक्शन था, वहां तक पहुंचना चाहती है और उसके लिए जो है कड़ी से कड़ी जोड़ते जा रही है। और कार्रवाइयां जो आज की जो कार्रवाई है, इतनी बड़ी जो कार्रवाई है, करीब करीब दो दर्जन से ज्यादा ठिकानों पर जो छापे चल रहे हैं, तो वो ऐसा लगता है कहीं ना कहीं से जो दुर्ग जिले में जैसे जो दो बड़े ज्वेलर्स है उनके यहाँ पे जो छापा छापा मारा है आज की ई ओ डब्ल्यू ने, तो वो लिंक ढूंढ रहे हैं, वो वो जरिया ढूंढ रहे हैं, वो कड़ी जोड़ रहे हैं कि इस पे जो है बड़े जो चेहरे हैं जो अभी तक सामने नहीं आए हैं, तो पुलिस के भी जो है अभी तक जो छोटे छोटे चेहरे ही, मतलब आप कह सकते हैं छोटी मछलियां तो फंस चुकी हैं। अब जो है ई ओ डब्ल्यू जो है और जो इसकी जो कार्रवाई है महादेव सट्टा ऐप की, वो मगरमच्छ को पकड़ने की ओर बढ़ रही है। आकांक्षा।
ठीक है अनिल जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम अहम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए। तो वहीं आपको बता दें कि हम महादेव सट्टा ऐप मामले की बात कर रहे थे, जहां लगातार इस मामले को लेकर बड़ी कार्रवाई सामने आ रही है और आज ई ओ डब्ल्यू और ए सी बी की टीम की ओर से ये बड़ी कार्रवाई की गई है, जिसमें कई ठिकानों पर छापेमारी भी की गई है। साथ ही आपको बता दें कि रायपुर समेत तीस जगहों पर आज एक साथ छापेमारी की गई और अभी तक कुछ जानकारियां इसको लेकर सामने आई हैं। साथ ही आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव के दौरान भी एक बार इस मामले ने तूल पकड़ा था और एक बार फिर अब इस मामले को लेकर कार्रवाई तेज कर दी गई है और लगातार कई जगहों पर एक साथ ई ओ डब्ल्यू की टीम कार्रवाई करती हुई नजर आ रही है।